हेलो फ्रेंड्स, देखो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही इजी सा KNITTING PATTERN, केवल दो सिलाई में बनने वाला ये प्यारा सा डिज़ाइन फ्रेंड्स। केवल टू रो का रिपीट पैटर्न है और इस डिज़ाइन को आप अपने ऑल प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो, यानी कि आप इस डिज़ाइन का जेंट्स स्वेटर बना सकती हो, लेडीज़ कार्डिगन पे इसे डिज़ाइन डाल सकती हो, बेबी प्रोजेक्ट पे, गर्ल्स टॉप में आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। बनाने में ये इतना ईजी है कि अगर आपने अभी अभी बुनाई सीखी है तो आप भी इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे। ये देखिए इसकी बैक साइड उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखता है और ये इसका है फ्रंट साइड। तो फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने फंदे लेने हैं टू के मल्टीपल पे, यानी कि दो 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 करके, ठीक है, इवन नंबर पे यानी कि फंदे लेने हैं। तो इस तरह से दो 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 करके ही फंदे लेंगे। तो चलो बनाते हैं इसे। तो ये देखिए इस पे मैंने लिए हैं बारह फंदे, जोड़े जोड़े के हिसाब से लिए हैं इस पे फंदे, तो टोटल मैंने इस पे बारह फंदे लिए हैं, ठीक है। दो सिलाई का ही फ्रेंड्स ये डिज़ाइन है और दोनों सिलाइयाँ आपने ध्यान से देखनी है। तो देखिए पहली सिलाई बनाएंगे हम सीधी तरफ से। अगर आपने बॉर्डर बनाया है तो बॉर्डर बनाने के बाद सीधी तरफ से हम पहली सिलाई बनाएंगे, ठीक है। अदरवाइज़ आप सीधा डिज़ाइन स्टार्ट कर सकते हो सीधी तरफ से। तो देखिए पहली सिलाई सीधी तरफ से, फर्स्ट रो राइट साइड, पहला फंदा स्टिच से सीधा उतारेंगे। इसके बाद पूरी सिलाई सीधी सीधी बनानी है। इस तरह से सारे फंदे सीधे सीधे बनाएंगे। केवल दो सिलाई का ही ये डिज़ाइन है फ्रेंड्स, और सीधी तरफ से ये हमारा सीधा सीधा बुना जाएगा। हर बार सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे सीधी साइड को, राइट साइड ऑल नीट। इस तरह से पहली सिलाई हमने यहाँ पे इस तरह से बनानी है, ठीक है। अब देखिए दूसरी सिलाई आएगी हमारी उल्टी तरफ से, सेकेंड रो बैक साइड। तो दूसरी सिलाई आपने ध्यान से देखनी है क्योंकि दूसरी सिलाई पे ही हमारा जो मेन डिज़ाइन है दूसरी सिलाई पे है उल्टी तरफ से। तो देखिए पहला फंदा स्टिच से उल्टा उतारेंगे, इसके बाद धागा अपनी साइड ही रखना है और देखिए दो फंदे सीधे बनाने हैं। धागा अपनी साइड इसलिए रखा है क्योंकि हमने यहाँ पे एक जाली बनानी है इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से जाली बनाते हुए दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, ठीक है, और दो। अब जो ये जाली बनाने के लिए हमने धागा घुमाया था ना, इस देखिए इस तरह से इसे लेंगे और इन दो फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे ऐसे इसे गिरा देंगे, ठीक है। फिर से देखिए धागा आगे रखेंगे अपनी साइड, इस धागे को अपनी साइड रखना है। इसके बाद दो फंदे सीधे बनाने हैं इस तरह से। तो जो ये हमारी जाली बनी थी धागा अपनी तरफ करके, इस जाली को हम इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिरा देंगे ऐसे। इसी को ही फिर से रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे अपनी तरफ और दो फंदे सीधे बनाएंगे ऐसे।
तो जो ये धागा हमने अपनी तरफ करके जो ये जाली बनाई थी ना, इस फंद, इस धागे को लेंगे। देखिए ये वाला जो धागा है इसे लेंगे और इसे इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे इस तरह से गिरा देंगे। तो इन्हीं दो फंदों के डिज़ाइन को और ये जाली वाले डिज़ाइन को ही हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करना है। ये जाली वाला जो फंदा है ये वाला, इसे लेंगे और यहाँ पे इसे गिराएंगे। फिर से धागा आगे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे और इस फंदे को लेंगे और यहाँ पे इसे लाके इस तरह से गिरा देंगे। धागा अपनी तरफ करके एस स्टिच को उल्टा बनाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पे हमारी ये दूसरी सिलाई बनेगी। ठीक है, फिर से देखिए राइट साइड से पहली सिलाई हमने जैसे बनाई थी, पहला फंदा एस स्टिच है, उसके बाद धागा पीछे करेंगे और सारी, सारे फंदे सीधे बुनेंगे। सीधी तरफ से हमने हर बार सीधा सीधा बुन के ही कंप्लीट करना है। केवल दो सिलाई का डिज़ाइन है तो सीधी तरफ से सीधा बुनेंगे, उल्टी तरफ से डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए, ठीक है। अब उल्टी तरफ से देखिए दूसरी सिलाई, सेकेंड रो बैक साइड, पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा अपनी साइड ही रखना है और दो फंदे सीधे बनाने हैं इस तरह से। दो फंदे यहाँ पे हम सीधे बनाएंगे और जो ये जाली बनाई है ना हमने, इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिरा देंगे ऐसे। ठीक है, फिर से देखिए धागा आगे करेंगे और दो फंदे सीधे बनाएंगे। इस तरह से ये जाली बनते हुए हमारे दो फंदे, ये जो धागा है इसे इस तरह से बुनेंगे सीधा, दो फंदे सीधे और इस जाली वाले फंदे को लेंगे और इस तरह से यहाँ पे ड्रॉप करेंगे इसे। फिर से धागा आगे करके दो फंदे सीधे बनाएंगे। जो ये जाली वाला धागा है इसे यहाँ पे लाके गिरा देंगे ऐसे। फिर से देखिए धागा अपनी साइड करके दो फंदे सीधे बनाएंगे और इस जाली को लेंगे और यहाँ पे इसे गिरा देंगे ऐसे। ठीक है, फिर से देखिए धागा अपनी तरफ करके दो फंदे सीधे बनाएंगे और इस जाली को लेंगे और इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिरा देंगे ऐसे। तो इस तरह से करते करते लास्ट में हमारा एक ही फंदा बचता है जो एस स्टिच है, इसे उल्टा बनाएंगे। तो देखा आपने कितना प्यारा आसान डिज़ाइन है ये, दो सिलाई में ही डिज़ाइन बनता है। सीधी तरफ से तो एक सिलाई पूरी सीधी सीधी बुननी है सीधी तरफ से, और उल्टी तरफ से ही डिज़ाइन बनेगा। इन्हीं दो सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करते हुए जाना है। तो देखिए इस तरह से ये बन के आएगा। एक बार फिर से मैं आपको बताती हूँ, सीधी तरफ से पूरा सीधा सीधा बनाएंगे, सीधी सिलाई हर बार सीधी सीधी ही बुननी है, सीधी तरफ से, ठीक है। दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, दूसरी सिलाई में ही हमारा डिज़ाइन है। पहला फंदा स्टिच से उल्टा उतारेंगे। अब देखिए धागा अपनी साइड ही रखना है और दो फंदे हमने यहाँ पे इस तरह से, ये जो है ना ये जाली बनाते हुए हमने इस तरह से दो फंदे सीधे बनाने हैं यहाँ पे ऐसे। अब इस जाली को लेंगे और इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिरा देंगे ऐसे। फिर से धागा आगे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे ऐसे। फिर इस जाली को लेंगे, इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे गिरा देंगे। फिर से धागा आगे करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, जाली को लेंगे और यहाँ पे गिरा देंगे। तो देखिए बैक साइड से हमने हर बार ऐसे ही बुनना है और सीधी तरफ से हमने सीधा सीधा बुनना है। तो इतना आसान ये डिज़ाइन है। स्टिच को बनाएंगे उल्टा। तो देखा आपने कितना आसान डिज़ाइन है। देखिए मैं आपको सीधी तरफ से बताती हूँ। ये देखिए ये बन गया हमारा डिज़ाइन। तो फ्रेंड्स इन्हीं दो सिलाइयों को जब हम बार बार रिपीट करते हैं तो ये डिज़ाइन इस तरह से दिखता है। ज़्यादा बुनने के बाद ये डिज़ाइन इस तरह से खूबसूरत से दिखाई देगा। तो बनाइए इसे, मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को like, share and subscribe my channel. तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।